ये पूरा कानूर ही हटेगा, पिना हटे, इसमें कुछ नहीं होने वाला, अब मैं आपको समझाता हूँ, उससे आद आपको समझ भाया जाएगा, केवली एक सेक्षन बताता हूँ तो उससा इस आपको पूरी चिद समझ भाया जाएगा, जो कौंट्रेक्ट फार्मिंग है, उस contract farming की धारा 3, उसमें जो है, जो agreement होगा किसान के और व्यापरी के बीच में, मैं उसे बताता हूँ, आप समझ जाएंगे सारी, उसके बाद कुछ बताने की ज़रूद नहीं पड़िए, उस धारा 3 में लिखा है, कि किसान के और व्यापरी के बीच में जो agreement होगा, उसमें य क्या होगा, और उसकी quality क्या, नमबर तीन, उस फसल को उगाने के लिए, जो बीच होगा, जो खाद होगा, जो कीटनाशक होगे, जो मशीनरी होगी, जो तकनिक होगी, उसे वो व्यापरी जिसके साथ समझता हूँ रहा, वो देगा, इसके बाद, उसी agreement में लिखा जाएगा इसकी कीमत क्या होगी, जो फसल होगा, जब फसल पके तयार हो जाएगी, तो किस कीमत पर व्यापरी खरे देगा, ये भी लिखा जाएगा, साथ में ये भी लिखा जाएगा, कि इस फसल की कितनी बार चेकिंग होगी, तो बहुते समय, फसल जब बढ़ रही होगी उस समय, और जब फसल कटके व्यापारी खरे देगा उस समय तीन समय उसकी चेकिंग हो अब मैं आपको समझाता हूँ एक बहुत मोटर सुधारान से समझो यह मानिए कि इसके कानूर के हिसाब से पूरे देश की जमीन पूरे देश की जो किसानों के पास जमीन है उसका जो व्यापारी हैं उनसे एग्रिमेंट होने के बाद सारी जो फसल है वो कहां जाएगी व्यापारी के घर में इसका मतलब यह हुआ कि सरकार के पास खरीदने के लिए एक दाना नहीं बचेगा सारी कि सारी फसल व्यापारी खरीद के ले जाएगा और व्यापारी कितनी फसल खरीद नगता पहले उस पर फिर्दी बनता अब इशेल चल कमोडिटी जैक यानि आवश्यक वस्तु अतिर नियम से वो बैरिकेड हटा दी यानि कि जो एक लगा रखा था बैरियर कि इससे जादे नहीं कर सकते लिमिट लगा रखेती लिमिट वो खतम कर दी इसका मतलब व्यापारी जितनी एक कानूण बनाया था इस देष के करीब लोगों के लिए 82 करोड करीब लोगों के लिए National Food Security Act यैदी राश्यक खाते सरक्षा कानूण उसके तेहे 82 करोड लोगों को 3 गिलू चावल, 2 गिलू गहूं और 1 गिलू मोटा अनाज देना था हमend out second सवाल पुस्ता हूं अब समझें आपको से जब सारा अनाच व्यापारियों के पास चला गया सरकार के पास कुछ नहीं है तो सरकार इन 82 करोड लोगों को कहां से नाज लाएगी पहले तो यह बता हो इसका मतलब जो 82 करीब जो 82 करोड करीब सरकारी मदद पर निर्वरता उसक्म हो गया मतलब आप कह रहे हैं कि किसानों के ख्लाप पी जह बात करने पर किसानों के ख्लाव लोग समझ रहें नहीं कि पूरे देश के ख्लाब है 52 करोड ख्रीभ खतम, धेश में पांच लाग जो राशन की दुकाने हैं, खतम, पांच लाग राशन की दुकानों में कुछ रोजगार भी मिलता होगा, खतम, अब इसके बार, आप आ जाईए, कि जब किसान को सारी चीजें, जो खाद भी है, बीज भी है, कीटना शक भी है, मशीन भी है, टक खतम, तो आपने व्यापारी खतम कर दिये, करीब मजदूर खतम कर दिये, और किसान को आपने बंदग बना दिया, मजदूर बना दिया, गुलाम बना दिया, कैसे, अम मैं बता दो, जब किसान की जमीन पर एग्रिमेंट हो गया, तो किसान चाहा कर भी, अपनी जमीन से, ए मतलब यह है कि अपनी ही जमीन पर मैं अपने लिए अपने बच्चों के लिए अगर मन करता है जो फसल मैंने उगाई है मेरी महनत के फसल है उसमें से एक दाना नहीं ले सकता ऐसे कानून का क्या करूँगा मैं और इस कानून ने व्यापारी खतम कर दिया इस कानून ने मजदूर खतम कर दिया और साथ में जो किसान है किसान को इतनी भी महलत नहीं दी गई आज की तारिक में तो किसान किसी भी ना इस कंद व्यापारी के हाथ में पूरा देश जाने वाला है और जब व्यापारी के साथ में समझोता हो गया तो कोई बैंक भी किसान को लोन नहीं देगा कोई भी बैंक इसका मतलब यह हुआ कि अगर उससे पैसा चाहिए किससे लेगा एकी रास्ता बचा उस व्यापारी से तो सरकार कहती है ना कि जमीन नहीं जाएगी ऐसे जाएगी जमीन उसी व्यापारी से जब वो करजा लेगा धीरे धीरे करजा बढ़ता चला जाएगा और करजा बढ़ता चला जाएगा व्यापारी का ब्याज बढ़ता चला जाएगा लिहाजा तो किसान है अपनी ही जमीन उसी व्यापारी को बेचने पर मद्गूर हो जाएगा अब थोड़ा से पीछे जाओ आप आपको लेके जाते हूँ 1947 से पहले क्या था इस देश में जो साहुकार होते थे वो ऐसे ही करते थे किसान को ब्याज दिया और वो ब्याज क्या पैसा दिया वो पैसे इतना ब्याज ब्याज पर ब्याज ब्याज पर ब्याज किसान की पीडियां गुजर जाती थी गरजा नहीं उतरता था और सारी जमीन जो साहुकार के हाँ पे चली जाती है मदर इंडिया देखो और नए उसमें देखो धर्मेंदर जी की गुलामी देखो आप और अगर पढ़ना हो तो बोदान पढ़ो मुंसी प्रेम चंजी का और उसके बंदवा मजदूर बनेगा उसके बाद में अपनी ही जमीन पर गुलाम बन जाएगा यह इस कानून का पढ़नाम जो आगे तक नेजर आता है इसलिए यह कानून पूरे देश को तभा करने वाला अब एक चीज हो रहेगी उसे भी बता दे जो मद्यमवर के लोग जो आज रोटी खा रहे हैं जब व्यापारी सारा अनाज अपने गोदामा में बंद कर लेगा तो वो जो आज उसने लिया जिस दाम पर उससे 6 गुना, 7 गुना, 8 गुना दाम पर बेचेगा तो जो मद्यमवर के लोग जो घरों में बैठे हैं अगर उनको बाहर आनाज जी सांदोलने उनको आज जो अनाज, यह आटा, 20 रुपे से 25 रुपे, 30 रुपे किलो मिला है, वो ही इस कानून के लागू होने के बाद, वो आटा, वो अनाज उन्हें 5 से 6 गुना दाम पर मिलेगा, 100 रुपे, 700 रुपे, 1.500 रुपे किलो मिलेगा, तो असर किस पर पढ़ेगा, एक भी व्यक्ति, एक भी व्यक्ति बचेगा नहीं, जिस पर इस कानून का असर ना पड़े, इसलिए मैं कहता हूँ, कि यह किसानों के विरोधमने हैं, देश को तबाह और परपात करने हैं,